दोस्तों पिछले लेसंस के अंदर हम लोगों ने अडोबी फोटोशॉप के कुछ बहुत ही इंट्रेस्टिंग फिल्टर स्टेडी किये थे इस लेसं के अंदर भी मैं आप लोगों को फोटोशॉप का एक बहुत ही मैजिकल किसम का फिल्टर दिखाने जा रहा हूँ इस फिल्टर का नाम है जी लिक्विफाय टूल तो लिक्विफाय टूल के बारे मैं आपको ये बताता चलूँ कि दोस्तों लिक्विफाय टूल फोटोशॉप में हमारे पास एक ऐसा टूल है एक ऐसा फिल्टर है जिसकी मदद से हम किसी को भी मोटे से पतला बना सकते हैं जी हाँ बिल्कुल यहीं तक नहीं हम किसी के भी फेशल एक्सप्रेशन्स और फेस के जो फीचर्स होते हैं उनको भी चेंज कर सकते हैं आप लोगों के सामने इस वक्रीन के उपर एक ये मिडल एज इंसान का जो है वो पोट्रेट है आप देख सकते हैं कि इसके चेहरे पर चाहिएं हैं और जूरिया है और इसके इलावा इसका जो फेस है वो काफी हद तक ब्रॉड है यानि के चोड़ा है तो चलेज़ चलते हैं फोटोशॉप की तरफ और देखते हैं, कि हम इस Portrait के साथ फोटोशॉप में Liquify Tool के मतंद से क्या Change लेके आ सकते हैं दोस्त tegen आप लोग देख सकते हैं, कि यह आपके सामने फोटोशॉप में मैंने यह जो एक Portrait है, यह Open करके रखा हुआ है तो चलने मैं आपको बताता हूं कि लिक्विफाय जो है ये हमारे पास फोटोशॉप में है कहां दोसे जब आफ फिल्टर गैलरी में जाते हैं और यहां पे नीचे आप ड्रैग करते हैं तो यहां पे हमारे पास लिक्विफाय टूल जो है ये अवvailable है दोस्तों Liquefy Tool की जो शौट की है यह है Shift Country X जैसे यह Photoshop पे Shift Country X जो है वो आप अपनी कीबemas पर प्रेस करेंगे तो आप Liquefy Tool के अंदर Direct चले जाएंगे तो यहां से मैं इसको क्लिक करता हूं जी और अब होगा क्या कि ये आपके सामने एक नई विंडो ओपन हो चुकी है, लिकोफाय टूल की, अच्छा थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूँ कि इसमें हमारे पास क्या क्या चीज़ें वेलिबल हैं और उनको हम किस तरह से इस्तमाल किया करते हैं, सबसे पहले तो दोस् के उपर हमारे पास कुछ टूल्स दिये गए हैं, ये टूल बार हमें नजर आ रही है, सबसे उपर हमारे पास एक बहुत ही मज़ेगा टूल है जिए फौवर्ट वैब टूल जिसकी शॉर्ट की है डबल्यू, तो ये फौवर्ट वैब टूल करता क्या है, ये बैसिकली अंदर की तरफ लेके हूँ, तो ये देखें, ये बिल्कुल जो उसके फेस कट्स हैं, फेस के वो चेंज होते जा रहे हैं, इसी तरह से आप जहां पे भी जाके इसकी मदद से क्लिक करेंगे और आप ड्रैग करते जाएंगे लेफ पे या अंदर की तरफ तो वो जो जहां पे भी आप ड्रैग करेंगे, वो जो चीज है वो अंदर की तरफ आनी शुरू हो जाएगी, इसी तरह से यहां पे अगर आपको समझाने के लिए मैं करके दिखाता हूँ, ये देखें, अगर एयर को मैं मजीद अंदर करना चाहूँ, तो ये भी कर सकता हूँ, लेकिन ये एक्चली मुझे यहां पे इस वक्त नहीं करना, यहां पे हम लोग ब्रॉश टूल जिसका से यूज़ करते हैं, उसी तरह से हम ब्रॉश को बड़ा चोटा कर सकते हैं, वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, कि हम किस तरह से बड़ा चोटा करते हैं, ये देखें, बाल size ये देखें ये अगर हम size बड़ा करना चाहें चोटा करना चाहें तो वो हम यहां से आके भी size को बड़ा चोटा कर सकते हैं इसके बाद हमारे पास यहां पर एक चीज अवैलिबल है जी second number पर यह है density दोसों यह बड़ी interesting सी चीज है यह density basically इस चीज को control करता है कि कितना area जो है वो हमारे brush के अंडर जो है वो effect होगा यह देखें अगर मैं density कम करके यह ड्राग करूं तो यह देखें बिलकुल एक कोड़ा सा area पॉइंट उसमें पकड़ लिया और उसको वो अंदर की तरफ ड्राग कर रहा है इसको मैं control or z करता हूँ यानि के undo अब मैं density को बढ़ाता हूँ और अब मैं इसको आपको अंदर करके दिखाता हूँ यह देखें दोस्तों अब जब मैंने density बढ़ाई है तो इसने कान से लेके neck line तक जितना भी इसका यह जो face का area यह सारे का सारा इसने पकड़ लिया है that means density से हम control कर सकते हैं कि हमारे brush की जद में कितना area जो है वो एक time पे आएगा अच्छा जिसके बाद pressure है हमारे पास definitely pressure तो बहुत ही असान है समझना कि जितना ज्यादा pressure होगा उतना ज्यादा जो है वो यहां पे drag जो हमारा जैसे हम करेंगे तो यह हमारी जो skin है यह अंदर की साथ अंदर होगा तो मैं आप लोगों को recommend यह करूंगा कि आप लोग आम तोर पे at least starting में जब आप इसको use करें liquify को तो आप pressure जो है यह थोड़ा काम apply करें दोस्तों इसके अलावा अद वापस आते हैं हम यहां पे left पे और देखते हैं कि हमारे पस यहां पे मज़ीद कौन से tools हैं यह हमारे पस एक tool है यह reconstruct tool अच्छा यह reconstruct tool क्या करता है जैसे कि इसके नाम से वाज़ है यह basically हमने जो changes की है उनको वापस ले जाएगा यानि कि अगर reconstruct tool के मज़द से यहां पे यह देखें मैं अगर फेरना शुरू करूं तो यह देखें जो भी changes मैंने की थी बालों में या यह कान के नीचे वो सारी की सारी वापस जानी शुरू हो गई है तो यह इस मकसद के लिए इस्तमाल होता है जी कि जो भी changes आप करने है अगर अगर आपको लगता है कि नहीं यार यह ठीक नहीं हुआ कुछ और तरीके से इसको apply करते हैं या इसको try करते हैं तो आप यह reconstruct tool का इस्तमाल कर सकते हैं अच्छा जी इसके बाद यहां पे मैं थोड़ा सा जो मैंने apply किया था वो मैं ज़रा दुबारा करता चलूं ताक यह मैंने कुछ changes की यह देखें यह मैंने कुछ changes की अब अगर मैं इसको reset करना चाहूं तो यहां पे हमारे पास option है reset all यह देखें जैसे ही हम reset all को click करते हैं तो क्या होता है कि वह जो changes ही वह सारी की सारी वापिस चली जाती है अच्छा जी इसके बाद हमारे पास यहां पे एक tool है smooth tool यह वैसे को बहुत जादा use नहीं होता लेकिन यह जो कोई edges होते हैं उनको smooth करने के लिए काम आता है यहां पे शक्त हमारे पास कोई ज्यादा ऐसे edges वाले areas है नहीं जिनको हम इसके मदद से smooth करें बाराल इसके बाद दोस्तों हमारे पास यहां पे एक tool available है जी clockwise tool अच्छा यह थोड़ा सा ज़रा यहां पे जीब सा tool है इसको भी ज्यादा तर use नहीं करते लेकिन फिर भी मैं आपको use करके दिखा देता हूं यह करता किया जी clockwise 12 कर देता है यह देखें यह किसी भी चीज़ को यह twist कर देगा clockwise direction के अंदर अच्छा इसके बाद हमारे पास एक और यहां पे tool available है पकर टूल यह देखें पकर टूल क्या करता है दोस्तों हम किसी भी एरिया पे रखके अगर ब्रुश के मदद से पकर टूल अप्लाई करेंगे तो यह उस एरिया को अंदर की तरफ धसा देगा जैसां यह आंखों के अपर मैंने आपको अप्लाई करके दिखाया है यह नोस पे भी मैं आपको अप्लाई करके दिखाता हूं अच्छा यह तूल वहां पे बहुत काम आता है कि जिसना मिसाल के तोर पर अगर यह नोस है यह मुझे हैवी लगे और मैं इसको छोटा करना चाहता हूं से तो यह द यानि कि अगर आपने किसी चीज को मेगनिफाय करना है या फैलाना है जिसना से मैंने नोस को पहले स्मार्ट किया था अगर मैं इसको मोटा करना जाओं तो यह देखें यह हम काम जो है यह बलोड टूल की मज़शे कर सकते हैं बलोड टूल से बड़े मज़शे कि आप एफेक पुछ लेफ्ट क्या करता है जी अगर हम पुछ लेफ्ट के मज़शे की तरफ प्रेस करें तो यह लेफ्ट की तरफ लेके जाता है और अगर हम नीचे की तरफ प्रेस करें तो यह राइट की तरफ किसी भी चीज़ को ड्रैग करता है लेकिन आपने यह देखा कि यह बहु कान से नीचे और T-Shirt kaller से उपर सिर्फ ऐस एरिया को मुझे चेंज करना है और मैं चाहता हूं कि कान पर या टी-ःरिया कोई changing नहीं हो तो मैं क्या करूंगा जी मैं यहां पर यहां पर इस वाला जो एरिया है टी-ःरिया टी-ःया और कान अगर मैं इसको forward web tool की मदद से अंदर की तरफ ड्रैग करता हूँ तो यह आप एक चीज देखें जहां पे mask apply किया है वहां पे कोई फर्क नहीं पाड़ा चाहे मैं brush को जितना मर्जी बड़ा करना हूँ यह देखें वो जो अंदर की तरफ skin जा रही है वो सिर्फ उस area में जारी जिसको हमने mask नहीं लगाया हुआ ठीक है जी अचा अगर इसी mask को हम खत्म करना चाहें तो यह नीचे हमारे पास एक tool अवेलिबल है जी thaw mask tool इसके मुझा से हम यहां पे अगर brush फेरेंगे तो वो जो mask हमने लगाया होगा वो वापस देला जाएगा इसी तरह से हमारे पास यहां पे zoom tool है जिसके मुझा से हम zoom in कर सकते हैं zoom out कर सकते हैं hand tool अवेलिबल है जिसके मुझा से हम पकड़ के अपने visual को जो है वो drag कर सकते हैं ठीक है जी तो यह दोस्तों आप लोगों ने देखी और अब मैं अगर eyes का size बढ़ा करता हूं तो यह देखें दोनों eyes का size जो है वो बढ़ा हो रहा है अगर आप इस वहले sign को click नहीं करेंगे तो यह left और right पे काम करेंगा इसी तरह से eyes की height आप कम ज़्यादा कर सकते हैं इसे मैं थोड़ा सा eyes का size बढ़ा देता हूं क्योंकि यह जो हमारे पास portrait है इसमें eyes का size पहले बहुत चोटा है eyes के width भी आप बढ़ा सकते हैं उसके लावा eyes को tilt भी कर सकते हैं खेर यह tilt अभी इस अगर मैं नहीं कर रहा इसके बाद आती है जी बारी mouth की mouth में यहां पे दोस्तों एक बहुत ही interesting हमारे पास इस अवैलिबल है हम किसी को भी हंसता हुआ दिखा सकते हैं इस tool की मेज़र से liquefy tool की मेज़र से अगर हम यहां पे mouth वाली option पे आएं और हम smile को बढ़ा दें तो यह देखें smile जो है वो बढ़ जाएगी कितना interesting और magical सा यहां पे यह हमारे पास option मौजूद है इसी तरह से हम upper lip को बढ़ाना चाहें lower lip को बढ़ाना चाहें कम करना चाहें तो यह हम यहां से कर सकते हैं mouth के width हम यहां से कम ज़्यदा कर सकते हैं mouth की height यहां से कम ज़्यदा हो सकती है जी इसके पाद आखरी हमारे पास यहां पे हैं जी face की shape अगर forehead हमें लगता है कि कम है तो हम यहां से forehead बढ़ा सकते हैं वैसे यहां पे इस वक forehead जो है वो काफी चौड़ा है तो मैं इसको ज़्यादा नहीं बढ़ाओंगा chin की height हम कम ज़्यदा कर सकते हैं इसके मज़दा से आप देखने हैं पूरा face जो है वो उपर की तरफ लिफ्ट हो रहा है तो यह थोड़ी से मैं chin की height यहां पे बढ़ा देता हूँ इसके बाद jaw line हम कम ज़्यादा कर सकते हैं jaw line को मैं थोड़ा सा smart कर देता हूँ कम कर देता हूँ और face की width को मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ तो यह आप ने देखा कि face हमने पूरा altogether change कर दिया जैसे ही मैं OK क्लिक करता हूँ तो यह देखें सारी changes यहां पे मैंने जो की थी लिकोफाइ टूल के मद़से यहां पे आ गई है मैं Ctrl Alt Z करके देखूँ तो यह आप देखें कि face हमने किस कदर change कर दिया हूँ तो आप ने देखा लिकोफाइ टूल में कितनी magical options हमारे पस available है दोस्तो हम लोग ने देखा Photoshop के अंदर लिकोफाइ की मद़से हम कितनी जबदस changes लेकर आ सकते हैं किसी के भी face में किसी के भी body में इसके इलावा यह तो मैंने आपको सिर्फ portrait पर यह changes करके दिखाई है यह जरूरी नहीं है कि यह changes आप सिर्फ किसी के face पर ही करेंगे दोस्तो आप कोई भी चीज हो चाहे वो कोई जानवर हो चाहे वो कोई illustration हो कोई cartoon character हो किसी भी चीज के उपर इस तरह की changes आप लिकोफाइ टूल के मदब से कर सकते हैं तो अब आप लोगोंने करना यह है कि आप लोगोंने लिकोफाइ टूल की बहुत सरी practice करनी है और इसकी थोड़ी सी आप practice करेंगे तो आप इसकी मेंसे बहुत magical results ने वो achieve कर सकेंगे इंशाला तरह next lesson में मुलागात होगी कुछ मजीद Photoshop की techniques के साथ